बच्चो हम लोग ने इसका तो कर लिया था ना ये रसकान कर लिया था वाद मुनिंगी पहले दिनiness कर ली थी आज हम लोग इसके पॉर्शनाel से करहेंगे सेकंज पिरट मे हम पहला प्रशन है क्या है मीरा ने कुछिन के किन गुणों का बखान किया है जो मीरा दास ये मीरा भाई के दुपद है इसमें उन्हें किन गुणों को बताया है तो यहां पर मने कुछिन का अंसा लिखा देखिए मीरा जी ने श्री किष्णे के अमरित रस भरे अधरों पर मुरली सुशोवित होने मतलब उनके मोटों पर जो सुन्दर सी मुरली है उसको गले में वेजनती माला है और उनकी कमर पर छोटी सी घंटी उनकी कमर पर क्या है छोटी सी घंटी चुबाय माल होने और उनके बाउं में खुंगरों की धनी सुन्दर रस उत्पन कर आदी गुरों का बर्लंग किया है। मतब जैसे तो पूरी जो मेरा बाई की सारी रचनाएं बच्चों जित्ती भी रचनाएं उन्होंने लिखी हैं बोली हैं कर रहा हैं में बाई कर दुछाइं दूगोगोट Graduate का बाई किया है। मेरा जी ने किस्के विषय के विषय में किन गुरों का वर्नग किया है फिर से एक बार देखीजे, क्या है, अम्रिद रस भरे, अधरोपर, मुल्ली सोशोवित, गले में वेजन्ती माला, और उनकी कमर पर छोटी घंपी, शोभाई मान भूने, और उनके पैरों में खुंगुलूटी धमी, मधुर स्वर्ट उत्वन करने आदी गुरों को का पहान दिया है, ठीकर अच्छो, पहले प्वेशन का अब दूसरा, तुलसी दास जी ने सबसे बड़ा धरम और सबसे बड़ा आधरम किसे बताया है, क्या है प्वेशन, तुलसी दास जी ने सबसे बड़ा धरम और सबसे बड़ा आधरम किसे बताया है, तुलसी दास जी ने क्या कस्ठ देने या दुख देने को सबसे बड़ा आधरम बता रहा है इस लेशन में इस लेशन में उनके दोहे थे तुलशी दाजी के उन दोहों में उन्होंने क्या बताया था उन्होंने कहा था यहाँ पे देखो परहित जरिस धरम ना ही भाई परपीडासम ना ही अधमाई मतलब परोकार करना जो है सबसे बड़ा धरम का काम है और दूसरों को कस्ठ देना यह सबसे बड़ा आधरम या पाप काम है तीसरा देखो लेसन तीसरा कोशन देखें रस्खान में तीनों लोकों को राज का राज किस बात पर निच्छावर करने को कहा है तो यहां पे देखें बाल कृष्ण के लाठी और काली कम्री वाले रूप पर कवी रस्खान में तीनों लोकों को राज निच्छावर करने को कहा है मतलब उनका पुर्बाल कृष्ण का जो रूप है जो वो लाठी लिये हैं और काली कम्री मतलब काली वैसा रूप है उनका उन सब उन्हारते विरून का इतना सुन्दर हैं वो कि उनके ऊपर क्या करें तीनों लोकों के राज को निच्छावर किया जा सकता है ये उनकी इतने खुबसूरत हैं वो इतने अच्छे हैं कि उनके उपर तीनों लोकों का राज निच्छावर करने को अपहा है फिर जौता प्रश्ण रस्खान ने कवे को भागशाली क्यों कहा है वो श्री क्रिष्ण के हाथ से मक्खन रोटी छीन कर खारा हुए मत्तब रस्खान ची का मतलब है वो कवे कितना भागशाली है जो श्री किष्ण के हाथ से मक्खन रोकी छीन कर खा रहा है ठीक है बच्छो यह देखो चार और इसके पाच्वा क्या है यहाँ पर रस्खान जी ने किष्ण की कैसी छवी का वर्णन किया है अभी हमने आपको बताया था यहाँ पर आपको यह लिखाया है कैसी छवी का यही आंसर है इसका कैसे वो सुन्दर लग रहे हैं कैसे उनकी चोटी है कैसे खेल रहे हैं यही आंसर है यह वाला आंसर लास्ट वाले कॉश्ण का आंसर रस्थान में किष्ण की कैसी छवी कवर्णन किया है यह आपको करना है ये question का answer आपको लिखना है और ये चारो question का answer मैंने लिखा है आप अच्छे से ध्यान से देख लिजे और इसको अपनी copy में लिखके मुझे second period में दिखा है ठीके बच्चो सब अच्छे ध्यान से देख लिजे कुछ पूछना हो था आप मुझसे पूछ सकते जाला question है दूसरा है बड़ा बड़ा करके देखिएगा चारो question ये है एक question आपको अपने आप करना है second period में है तो English मत हिंदी सुड़ेक का लेकिन इसमें हम इसमें अभ्यास करा रहे है तो आप इसी को करिएगा ठीक है बच्चो कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हैं ठीकी रच्चा थाइंक्यू रच्चा